हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का कल के ट्रेड की वीडियो में। दोस्तों उम्मीद है आज के अपडेट से भी आपको उसी तरीके से प्रॉफिट या हेल्प हुई होगी जैसा हमेशा होता है। कल भी मैंने हेल्प करने की कोशिश की थी, आज भी कोशिश की। कल भी छोटा प्रॉफिट था, आज भी छोटा प्रॉफिट हुआ है। बहुत लोग दोस्तों आते हैं मेरे पास और सोचते हैं कि यहाँ पे फ्री में लर्निंग मिलेगी। दोस्तों जो फ्री की लर्निंग है वो यूट्यूब पे दे रहे हैं, अगर वहाँ से आपका काम चल जाता है तो इनफ है, अदरवाइज आपको प्रीमियम क्लास अगर ज्वाइन करनी है तो उसके लिए आपको जो फीस है वो पे करनी होगी। बिकॉज आपके लिए हमने एक छोटा सा यहाँ पे क्लिप लगाया हुआ है, उसको सुन लीजिएगा। और आज की दोस्तों जो पंच लाइन जो मैंने लिखी है कि शिकारी बनो दोस्तों, किसी का शिकार मत बनो। और ये आप तभी बन पाओगे जब आपके पास खुद की नॉलेज हो, खुद का पेशेंस हो और खुद का जो है स्किल हो। अगर टिप्स के चक्कर में रहोगे तो शिकारी नहीं शिकार ही बनोगे। हमारा हमेशा एक ही स्किल है, sell on rise buy on dip. आप देख सकते हैं perfect view, perfect analysis, perfect result. दोस्तों अगर अच्छा लगा होगा कमेंट करके अप्रिसिएशन दीजिएगा, शेयर कीजिएगा चैनल के लिंक को। और अगर आप पहली बार आए हैं, पहली बार क्लिक किए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करके जाइए। टेलीग्राम को फॉलो कीजिए, at the rate NiftyView है, ताकि आप भी इस टाइप के प्रॉफिटेबल कॉल का फायदा ले सके। किसी भी पेमेंट की ज़रूरत नहीं है कॉल्स के लिए। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों BANKNIFTY की बात करेंगे। कल के लिए BANKNIFTY का जो रेजिस्टेंस हमने निकाला है वो है तिरालीस हज़ार पाँच सौ बीस, सपोर्ट है बयालीस हज़ार सात सौ पैंसठ। देखिए कल है कंप्लीट कंसोलिडेशन डे, तो मार्केट आपका होगा दोनों साइड का ट्रेड, ठीक है, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। कल मैंने एक आपको सप्लाई जोन जो है बना के दी थी, आप देख सकते हैं अभी भी ड्रॉ है। अगर आपने इसको सिर्फ और सिर्फ ड्रॉ करके भी सामने रखा तो आपको दिख गया होगा कि क्यों मैं बोल रहा था बार बार कि तिरालीस हज़ार जो पाँच सौ है वो चाइना की दीवार है। तिरालीस हज़ार पाँच सौ पहली चाइना की दीवार थी और बाकी छः सौ तक जो है ये बाउंड्री वॉल बनी हुई थी। जब तक ये लेवल नहीं क्रॉस करेगा आपको सेल करना था। मैंने आपको क्लियर कट ये मैसेज जो है लिखा था टेलीग्राम पे। और वो लोग जो लोग संडे वाली एनालिसिस देख के, हेडिंग देख के बोल रहे थे कि मेरा जो व्यू था वो बेयरिश था, उनसे मैं एक चीज़ और पूछूंगा कि कभी आपने कल ये देखा कि मैंने लिखा हो कि सेल कर दो? कभी नहीं। कल मैंने सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ लिखा कि बाय इन डिप का माहौल है, सुबह नाइन थर्टी कवर कर दिया। लेकिन उसके बाद भी लोगों को लगता है कि मेरा व्यू गलत हो गया। कोई बात नहीं, चलिए तो आज के लिए क्लियर कट अपना व्यू था कि तिरालीस हज़ार पाँच सौ, पाँच सौ पचास जब तक प्रॉपर ना सस्टेन हो आप सेल कीजिए। ये चाइना की दीवार थी आज। इसके बाद जिसने भी सेल किया आप देख सकते हो मार्केट डे लो पे जाके क्लोज हुआ है। और ये जो अपडेट है ये मैंने जो भी अपने स्टूडेंट्स हैं उनको कल शाम को आठ बजे ही दे दिया था कि लेवल निकल चुका है, तिरालीस पाँच सौ पचास से लेके छः सौ का रेंज है, सेल ऑन राइज करना है। और अगर आपको खुद से ऐसे लेवल पे सेल करना है, हिम्मत नहीं हो रही है, तो खुद का नॉलेज रहेगा, खुद की प्रैक्टिस रहेगी तभी कर पाओगे। अदरवाइज अगर बिलीव करते हो तो थोड़ा बहुत रिस्क लेके आप कर सकते हो, अदरवाइज आप और कोई ऑप्शन नहीं है, क्योंकि यहाँ पे टिप्स दोस्तों बिकती नहीं है। तो अब दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे कि कल हमें क्या करना है। तो देखिए अगर आज आपने देखा होगा तो जो प्रीवियस का एक वन साइडेड लेवल था, जहाँ से मार्केट ने एक वन साइडेड मूव दी यहाँ तक, जो कि कल ही एक्सपेक्टेड था कि तिरालीस पाँच सौ तक मार्केट हिट करेगा। कल ही पता चल गया था कि थ्री ट्वेंटी जैसे क्रॉस करेगा 500 तक जाएगा, इसमें कोई डाउट नहीं था। अगेन आप इसी लेवल पे आए हैं, ठीक है, अगेन इसी लेवल पे लेवल है तिरालीस हज़ार एक सौ पचहत्तर, एक सौ नब्बे का। तो अगर मार्केट तिरालीस हज़ार एक सौ पच्चीस को तोड़ने लगता है तो सामने से तिरालीस हज़ार एक सौ के पास एक सपोर्ट है और तिरालीस हज़ार के पास। अगर आपको सौ डेढ़ सौ पॉइंट का टारगेट चाहिए तो आप यहाँ से आप सेल कर सकते हो। अगर बड़ा चाहिए तो आपको फोकस करना है इस लेवल पे, वो है तिरालीस हज़ार तीन सौ पचासी। अगर ये एरिया नहीं वॉयलेट होता है तो आप यहाँ सेल कीजिए, ये बेहतरीन होगा। अगर एनी how तिरालीस चार सौ बीस मार्केट क्रॉस करने लगा, पाँच सौ का नहीं वेट करना है, तो आप ये समझिएगा कि जो मार्केट का व्यू है फर्स्ट में बाई हो रहा है और फिर उसके बाद सेल होगा। तो कल मार्केट जो है दोनों साइड ट्रेड देगा आपको, दोनों साइड मौके देंगे, प्रॉफिट आपको स्मॉल मिलेगा, ठीक है, इसमें बिल्कुल डाउट मत रखिएगा कि प्रॉफिट आपको बड़ा मिलेगा, प्रॉफिट होपफुली स्मॉल ही मिलेगा। banknifty में थोड़ी सी मूव बड़ी हो सकती है, निफ्टी का तो मूव बिल्कुल ही जो है साइड में होने वाला है। इसमें आप देखेंगे कैसे जो है मूव आ रही है, तब आपको जो आइडिया लगेगा, क्योंकि जैसे आज तिरालीस हज़ार पाँच सौ के पास जो लोगों के कोलगेट वाले दांत दिख रहे थे उनको नहीं पता था कि यहाँ से क्या होने वाला है, बट हमें पता था, इसीलिए हम बार बार बोल रहे थे कि सेल ही करेंगे। और वो आपने देखा लास्ट में कि क्या हुआ, निफ्टी की सत्रह अठारह हज़ार तीन सौ की पुट ऑप्शन भी थी, उसमें जो है अस्सी परसेंट का प्रीमियम गेन मिला। यहाँ लोगों से दस परसेंट नहीं निकलते हैं, वो बड़े वाले जिनकी बात होती है वो करोड़ों में ट्रेड करते हैं, उनकी बात होती है, वो लोग दस परसेंट निकाल के ट्रेड करते हैं, और मैं आपको यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट में अस्सी परसेंट निकाल के दे रहा हूँ। ये कोई कोट नहीं है, आपका प्रॉफिट है आपका लॉस है, सिंपल सा एक अपडेट है। ये जो है आज का रिजल्ट है और यही रिजल्ट हम हमेशा डिलीवर करने की कोशिश करते हैं एंड होपफुली सक्सेस भी है। तो सिंपल सा हमारे पास एक लेवल निकल रहा है कि अगर तिरालीस तीन सौ पचासी चार सौ बीस लेवल नहीं क्रॉस होगा वहाँ पे सेल करेंगे। लोअर लेवल पे सेल नहीं करना है, लोअर लेवल पे लोग वही सेल करें जिनको सौ डेढ़ सौ पॉइंट का टारगेट चाहिए। मैं इस फेवर में नहीं हूँ। बेसिकली अगर तिरालीस हज़ार ब्रेक हो जाएगा तो मैं यहाँ से ज़रूर सेल प्रीफर करूँगा, क्योंकि यहाँ से फिर मुझे पाँच सौ पॉइंट की जो है जगह दिखाई देगी, जो कि बयालीस हज़ार पाँच सौ, छः सौ, सात सौ तक आ जाएगी मार्केट कम से कम पहले टिक में। तो तिरालीस हज़ार के नीचे जब बयालीस हज़ार नौ सौ पचासी, नौ सौ पचहत्तर का लेवल पहली बार में तोड़ के सेकंड टाइम जब ब्रेक करेगा तब ये जो है सेल एग्जीक्यूट होगा। और प्लीज़ मेरे सारे वर्डों को साथ में लेके जाया कीजिए। कुछ ऐसे लोग हैं जो जिनको सिर्फ और सिर्फ सेल और बाई दिखता है, पता नहीं कौन सा स्कैनर लगा रखे हैं अपनी आंखों में, और उसके बाद आके अपडेट देते हैं कि सर आपका तो मामला बिगड़ गया, सर आपका तो चला नहीं। अरे भैया मेरा नहीं चला, मेरा सब चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ देखिए, मेरे सारे वर्डों को ध्यान से देखिए। मैं इसीलिए कहता हूँ कि यहाँ पे शक्तिमान की तरह भगा के मत देखिए, एक एक वर्ड को शांति से सुनिए। ग्यारह मिनट तो आपसे मांगता हूँ, बारह तेरह मिनट से कभी भी मैं सेशन को जो है लंबा नहीं खींचता हूँ। चाहूँ तो मैं इस सेशन को थर्टी मिनट तक जो है दे सकता हूँ कंटिन्यू जो है लेक्चर ईच एंड एवरीथिंग, और मुझे आपको एक एक चीज़ यहाँ पे एनालाइज करके दिखानी हो, लेकिन मैंने खुद से उसके टाइम को इतना रिड्यूस कर दिया है ताकि आपका ज़्यादा टाइम ना लगे। फिर भी आप लोग भगा के देखते हो या आधी अधूरी बात सुनते हो तो गलती आपकी होती है।
और उसका रिजल्ट भी आप देख रहे हो। अगर आपको लगता है कि मेरा रिजल्ट गलत है, आप मार्केट का जो है व्यू देख लो, मार्केट ने किस हिसाब से मूवमेंट किया, 330 तक जाने के देख लो, उसके बाद जाके मेरा सेशन एक बार क्रॉस चेक करो, एक एक वर्ड को चेक करो और लाइनों को जो है पन्नों पर लिखो, फिर मैच करो कि मैं गलत था या मार्केट सही था या आप सही थे, क्या रिजल्ट है। फिर आप बताना कि सर आपका व्यू बिल्कुल गलत था या सही था या क्या था, तब आपको पता चलेगा कि क्या क्वालिटी है और किसको क्वालिटी कहते हैं। खैर एनीवे, अब आइए आगे बढ़ते हैं निफ्टी पे। I hope bank Nifty clear हो गई होगी। जिनको भी जो है ना समझ में आया दोबारा रिपीट करके देख लीजिएगा, पसंद आ रहा होगा लाइक कीजिएगा, अपने कमेंट भी जरूर दीजिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों बैंक निफ्टी, ये जो ब्लू बैकग्राउंड है ना, ये कल का लेवल है। सिर्फ एक ही लेवल दिया था दोस्तों। क्या लेवल दिया था? 18,337। जब तक ना क्रॉस करे बाई करना है। और मैंने जिस समय आपको बाई दिया था ना कि बाई नहीं करना है, 337 जब तक क्रॉस ना करे, उसी समय यहाँ पे सेलिंग की प्लानिंग कर ली थी। इसीलिए मैंने आपको रेडीमेड कॉल में निफ्टी का ही पुट दिया। डेटा निगेटिव था ज़्यादा बैंक निफ्टी का, लेकिन मैंने आपको फिर भी निगेटिव में निफ्टी को लाइव दिया बैंक निफ्टी का, क्योंकि मैंने ऑलरेडी कई बार जिक्र कर दिया था। तो बैंक निफ्टी को फिर दोबारा बाई देने से कोई मतलब नहीं था। निफ्टी पे मैंने कभी फिंगर नहीं उठाया कि निफ्टी को सेल करना है, तो मैंने निफ्टी का जो है रेडीमेड कॉल बना के दिया। आप एग्जैक्ट हाई चेक कीजिए, तीन सौ सैंतीस रुपये पचपन पैसे है। ये लाइन देख रहे हो कैसे निकली? अपने चार्ट को हर टाइम फ्रेम पे चेक करना, इस डॉटेड लाइन को मैच कर लेना। चार्ट आपके सामने रखा हूँ, ओपन चार्ट है, इसको खोल लेना, डे टाइम फ्रेम है, चेक करना, एक एक चीज़ को एनालाइज करना और सोचना कि कैसे लेवल मैंने निकाला था। इसलिए मैं आपको अपडेट दे रहा हूँ। अब आगे बढ़ते हैं कल के लेवल पे। कल का लेवल है दोस्तों रेजिस्टेंस 18,320, सपोर्ट 18,045 का है। निफ्टी में क्या करना है, देखिए निफ्टी की रेंज आज बहुत छोटी थी और कल हो सकता है कि और छोटी हो जाए, और छोटी मतलब कि इसी साइड से मूव करेगा। लेकिन इतना क्लियर है कि फर्स्ट अटेम्प्ट है आज प्रॉफिट बुकिंग का। बहुत कोई ख़ास तेज़ी या कोई बहुत ख़ास मंदी अभी दिखाई नहीं दे रही है यहाँ पे, लेकिन अगर बहुत ऊपर चलना है तो थोड़ा सा नीचे आना पड़ेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। अगर आप देखेंगे ध्यान से तो एक राउंडिंग टॉप का जो है फॉर्मेशन इसने आज किया है और ये जो है कंसोलिडेशन है गिरने के बाद, चूँकि हम लोगों ने इधर ही कहीं पुट की जो है एंट्री आपको करा दी थी, जो ये लेवल 300 वाला टूट रहा था, इसके बाद जो पुट की एंट्री हुई है उसके बाद जो प्रॉफिट बुकिंग हुआ हो गया। अब मार्केट कर रहा है कंसोलिडेट 18,255 के आसपास। तो अब आपको किस लेवल का वेट करना है, वो लेवल है 18,225 का। ये लेवल अगर मार्केट प्रॉपरली सस्टेन करने लगे, नीचे ट्रेड करने लगे और कैंडल थोड़ी सी सॉलिड देखिएगा कि बनने लगे, तब आप यहाँ से सेल इनिशिएट कर सकते हैं। अदरवाइज अगर मार्केट ऊपर जाता है और 18,320 को, ध्यान से सुनिएगा बातों को, 18,320 को अटेम्प्ट करे क्रॉस करने के लिए और अगर दिखे कि फेल हो गया, रिवर्स मारने लगा और पलटी मार के 18,280 का लेवल फिर से ब्रेक करने लगा, सेल कीजिए, कंफर्मेशन आ चुकी होगी। सेम लेवल है, सेम व्यू है, वर्ड का सिर्फ खेला है, वर्ड को समझ जाइए, काम बन जाएगा। क्योंकि 320 अब जब तक निफ्टी क्रॉस नहीं करेगी तब तक आपको बाई नहीं दिखाई देगा। और 320 के क्रॉस करते ही आपके पास ऐसा नहीं कि बहुत बड़ा जगह है, 18,345 पे फिर से एक रेजिस्टेंस अवेलेबल होंगे, इसलिए मार्केट हो सकता है कि पेन फील करे। सिर्फ एक ही कंडीशन में ये सारा सेटअप जो है वैलिड हो जाएगा, अगर निफ्टी यहाँ पे गैप अप कर लेती है और वो भी 18,350 के आसपास। अब वो 345 हो सकता है, 355 हो सकता है या 337 हो सकता है, क्योंकि ये रेजिस्टेंस लेवल है। तो इसके ऊपर अगर इन तीनों लेवल के ऊपर कहीं मार्केट खुल गया तो ये सारा सेटअप इनवैलिड हो जाएगा। फिर आपको लाइव का वेट करना है, लाइव में जो अपडेट मिलेगा उसके हिसाब से हम लोग अपना काम कर सकते हैं और वहाँ पे जो है आपको हेल्प आती हुई दिखाई देगी। तो ये दोस्तों जो है निफ्टी का सेटअप था। अब हम चलते हैं फाइनेंस निफ्टी के एनालिसिस पे। देखिए, अगर आपको जीवन में कुछ करना है, ट्रेडिंग लाइफ में कुछ करना है, तो अपनी गाड़ी खुद चलाइए, अपना ट्रेडिंग खुद कीजिए और अपना जो एनालिसिस है वो खुद कीजिए। अपनी खुद की नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, चाहे आप किसी भी बड़े एनालिस्ट से जो है टिप्स ले रहे हो। तो अब बात करते हैं दोस्तों फाइनेंस निफ्टी की। फाइनेंस निफ्टी का रेजिस्टेंस है 19,365 का, सपोर्ट है दोस्तों 19,035 का। चूँकि आज इसकी एक्सपायरी थी, वीकली एक्सपायरी हो चुकी है। अब कल ये जो लेवल है जहाँ से आज मार्केट ने जो है एक यहाँ पे देखेंगे तो गिरावट जो है दिखाई है, जहाँ पे काफ़ी अच्छा खासा कंसोलिडेशन हुआ है 19,400, तो यहाँ पे आपका 19,375 का जो लेवल है ये एक रेजिस्टेंस एरिया दे चुका है। तो अगर मार्केट यहाँ पे जाता है, यहाँ वेट एंड वॉच कीजिए, जिस हिसाब से यहाँ पे कंसोलिडेशन किया मार्केट ने टाइम दिया, ये करके और रिवर्स होता है तो यहाँ से सेल कीजिए। लोअर लेवल पे सेल तभी करेंगे क्योंकि ये निफ्टी के एग्जैक्ट लेवल को फॉलो करता चलता है तो लेवल भी सेम ही निकलता है, सिर्फ हज़ार का फासला होता है। 19,225 अगर ब्रेक होता है तो वेट एंड वॉच करके सेल करेंगे और ट्रेल करके होल्ड करेंगे, बहुत ज़्यादा एसएल नहीं मेंटेन करेंगे। अगर यहाँ से राइज मारता है और 19,345 का लेवल भी नहीं क्रॉस कर रहा है तो यहाँ भी हम सेल कर सकते हैं। एक चीज़ याद रखिएगा, सेल आपको राइज पे ही करना है, लोअर लेवल पे तभी करना है जब कन्विक्शन हाई दिखे, कैंडल स्टिक की फॉर्मेशन जैसे सॉलिड कैंडल इस टाइप की बनने लगे, या तो आपको दिखे कि बिल्कुल अच्छे से जो है गैप डाउन किया और गैप डाउन जो है फिलअप नहीं हो रहा है और मार्केट बिल्कुल ऊपर जाने के लिए तैयार नहीं है, फिर सेल कीजिए। अदरवाइज टेलीग्राम पे ट्यून रहिए, वहाँ पे लाइव अपडेट आपको मिलते रहेंगे, फिर उसका जो है फ़ायदा आप वहाँ से उठा सकते हैं। उम्मीद करूँगा कि कल आपको अगर बेहतरीन ऑप्शन कल जनरेट होती है तो स्टॉक के माध्यम से दूँ, क्योंकि स्टॉक में ही पैसे अच्छे बनते हैं। जैसे आज बजाज फाइनेंस में दिए थे हमने, एमजीएल का अपडेट दिया था, आईजीएल था, सेक्टर था आज हमारा, गुजरात गैस था। आप देख सकते हैं कि ये स्टॉक्स जो है आज के टॉप परफॉर्मर में थे और मैंने आपको 918 पे ही बता दिया कि आज का जो सेक्टर है वो गैस सेक्टर है। पूरा आपको झोला ही उठा के दे दिया कि भैया सारा खजाना आज मार्केट का इसी में रखा हुआ है। अब अगर इस कंडीशन पे भी आप काम नहीं कर पा रहे हो तो भैया आप खुद सोचो कि कैसे काम करोगे और आपको कौन सी हेल्प चाहिए मुझे भी ज़रा बताइएगा, I want to know.
अब जो स्टॉक सिलेक्शन में से कल के लिए जो पहला स्टॉक निकला है वो है दोस्तों टाटा मोटर। काफ़ी दिनों से फ्लेवर में है, हमारे बाई भी इनिशिएट हुए थे बिल्कुल बॉटम लेवल पे। अब सेल भी तो इनिशिएट होने चाहिए अपर लेवल पे, तो सेल निकल चुका है। देखिए मैक्सिमम लोग आपको सेल बिलो देंगे, बाई एबव देंगे। यहाँ पे मैं हर तरीके से देता हूँ, बाई एबव भी देता हूँ, सेल बिलो भी देता हूँ और सेल ऑन राइज भी देता हूँ, क्योंकि उड़ती चिड़िया को निशाना लगाने का जो मज़ा है ना, वो बैठी हुई चिड़िया में निशाना लगाने में नहीं है। और जो उड़ती हुई चिड़िया को निशाना लगा सकता है वही बैठी हुई चिड़िया में परफेक्ट निशाना ठोक सकता है, याद रखिएगा। तो टाटा मोटर को कल सेल करेंगे 510 के आसपास, एसएल मेंटेन करेंगे 515 का। इसके बाद जो एक स्टॉक है आज का, ये जो लंबा सा बिल्कुल आप एक खंबा बने हुए देख रहे हो, ये आज का मेरा खुद का एक सेल्फ का ट्रेड था, बट मिस हो गया, मात्र 40-50 या 80 पैसे से मिस हुआ होगा। हालांकि अच्छा पैसा है, 80 पैसे कम नहीं होते हैं। इसकी बाइंग एंट्री मैंने डाली थी एक सौ चौदह रुपये पंद्रह पैसे के आसपास, इसका लो है एक सौ पंद्रह रुपये दस पैसे के करीब में, और वहाँ से दस परसेंट से भी ज़्यादा रैली किया है। और मैंने प्री ओपनिंग में ही ऑर्डर डाल दिया था। हालांकि मैं इसको उम्मीद ये था कि बिल्कुल बाई एग्जीक्यूट हो चुका होगा, क्योंकि इसका चेकिंग करना था मुझे लास्ट में, कैश के थ्रू मैंने डाला था, लेकिन एग्जीक्यूट नहीं हुआ और स्टॉक बारह परसेंट ऑलमोस्ट तक गया है। तो कल अब हम राइस पे तो बाई नहीं करने वाले इसको, अपना रूल क्लियर है, कहाँ बाई करेंगे, डिप में लेवल निकाल दिया है। 120 और 22 के अगर आसपास कल आता है तो 116 के एसएल से बाई कीजिएगा। आराम से देख के सुकून वाला स्टॉक निकालता हूँ और वही स्टॉक निकालना भी सिखाता हूँ। सीखना होगा 20 मई से बैच है, जुड़ जाइएगा। नहीं सीखना होगा फॉलो करते रहिए, लिंक शेयर कीजिए, एंजॉय कीजिए। वीडियो को एंड अप करने से पहले बता दो कि इवनिंग की डेटा वीडियो जरूर देखिएगा, वहाँ से क्लैरिटी ज़्यादा आती है। Thank you so much for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।